दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं ipl 2023 का सबसे पहला मैच गुजरात टाइटंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच होने वाले मैच का कंप्लीट हाईलाइट। अगर आप भी हैं महेंद्र सिंह धोनी का फैन तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। चेन्नई सुपर किंग्स ने ipl 2023 के पहले मुकाबले में गुजरात टाइटंस के सामने जीत के लिए एक सौ नवासी रन का टारगेट रखा है। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में चेन्नई ने टॉस हारकर पहले बैटिंग करते हुए 20 ओवर में 17 विकेट खोकर 178 रन बनाए। चेन्नई सुपर किंग के लिए ओपनर ऋतुराज गायकवाड़ ने सबसे ज्यादा बानवे रन बनाए। मोइन अली ने 23 रन बनाए। गुजरात टाइटंस के लिए मोहम्मद शमी, राशिद खान और अल्जारी जोसेफ ने दो-दो विकेट लिए। पावर प्ले में तेज शुरुआत, दो विकेट भी गंवाए। टॉस हारकर पहले बैटिंग करते उतरी चेन्नई सुपर किंग्स की शुरुआत खराब रही। डेवन कॉनवे तीसरे ही ओवर में मोहम्मद शमी के बॉल पर बोल्ड हो गए। उनके बाद उतरे मोइन अली ने टीम को तेज शुरुआत दिलाई। उन्होंने 17 बॉल में 4 चौके और एक छक्के की मदद से 23 रन बनाए। पावर प्ले के आखिरी ही ओवर में मोइन राशिद खान की गेंद पर आउट हो गए। जिसके बाद टीम ने 6 ओवर में 2 विकेट के नुकसान पर 51 रन बनाकर अपने पावर प्ले को खत्म किया। ऐसे गिरे चेन्नई के सारे विकेट्स। पहला, मोहम्मद शमी ने तीसरे ओवर की दूसरे बॉल पर कॉनवे को बोल्ड कर दिया। दूसरा, छठे ओवर के पांचवें बॉल पर राशिद खान ने मोइन अली की विकेट कीपर साहा के हाथों कैच कराया। तीसरा, आठवें ओवर के चौथे बॉल पर राशिद खान ने विकेट कीपर साहा के हाथों कैच कराया। चौथा, अंबाती रायडू को तेरहवें ओवर की पांचवीं बॉल पर लिटिल ने बोल्ड कर दिया। पांचवा, अठारहवें ओवर के पहले बॉल पर अल्जारी जोसेफ ने ऋतुराज गायकवाड़ को शुभमन गिल के हाथों कैच कराया। छठा, अठारहवें ओवर के चौथे बॉल पर रविंद्र जडेजा को अल्जारी जोसेफ ने विजय शंकर के हाथों कैच कराया। सातवां, उन्नीसवें ओवर के तीसरे बॉल पर मोहम्मद शमी ने राशिद खान के हाथों कैच कराया। हंगरगेकर आईपीएल डेब्यू करेंगे। ऑलराउंडर राजवर्धन हंगरगेकर आईपीएल में डेब्यू करने जा रहे हैं, जबकि van Stokes Chennai Super Kings के लिए पहला मैच खेल रहे हैं। टीम ने Moeen Ali, Ben Stokes, Devon Conway और मिचेल सैंटनर को फॉरेन प्लेयर के रूप में शामिल किया है। तो दोस्तों, यही है आज का कंप्लीट मैच हाईलाइट। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करिए और अगर आप महेंद्र सिंह धोनी का फैन तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thanks for watching.